सकारात्मक्त, सोच, संग, उत्साह और उलास लिये, जीतेंगे हर हाली वाजी, मन में विश्वास लिये नमस्कार, स्वागत है आपका बिये चुबर्ण में, मैं हूं कुंदर कुमार और आप हमारे साथ जूर चुके हैं देवी करेंट अफियर्स बूलेटिट में जैसा कि कुछ दिनों से करेंट रफियर्स की जो विडियो है, वह आप लोगों के पास नहीं पहुंच रहे थी इसके पीछे कारण यह था, कि बिये चुफ का फ़र्ब निकल चुका था तो उसकी जानकारी जो आपके पास जो कुछ महत्वपूर्ण जानकारी पहुंचानी थी उस पर दाम चल ला था और यूटूब पर एक दिर में अगर तीक चार से जादा विडियो चला जाता है तो उससे समस्या उत्पन होने लगती है तो जो चीजे आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण थी वो आप लोग के पास पहुंचाने का प्रयास हो रहा था इसलिए करेंट अफ्यर के सीरीज को कुछ दिनों के लिए रोका गया था और दूसरा कारण या था कि आप लोगों से जो प्रस्न पूछे जाते थे आप लोग उसका जवाब नहीं देते थे जिससे हम डिमोटिवेट हो जाते थे और फिर यह भी एक वज़ा है जिसकी कारण हम करेंट अफ्यर आप लोगों के लिए नहीं लेकर आते थे और करेंट अफ्यर का जो सीरीज है उसको लगातार आप लोगों के लिए लेकर आएंगे अगर आप इसको उस तरीके से नहीं लेंगे तो इसको बंद कर दिया जाएगा और जैसा कि नया जो पैटर्न आया है उसके हिसाब से करेंट अफ्यर एक महत्तोपूर्ण रोल अदा करने बाला है बीए सोसल साइंस और बीए आर्ट्स में 60 कोश्चन जीके जीए से पूछ जाएगे जिसमें कम से कम 5-7 कोश्चन करेंट अफ्यर से रहेगा तो अब करेंट अफ्यर आपके एक्जामिनेशन के कोईन्ट अफ्यू से काफी महत्तोपूर्ण हो गया है आप UET की तयारी करिए या फिर PET की तयारी करिए करेंट अफ्यर अब आपके लिए इंपोर्टेंट रोल अदा करने वाला है तो जो भी current affair आपको पढ़ाया जाता है आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे और एक अच्छे से पेज में हर दिन का आप notes बनाएंगे और उसको आप सरको जो group बना हुआ है उसमें आप share भी करेंगे और एक और बात आपसे पतानी है कि अब परिच्छा का form भनाया जा रहा है आप लोगों नहीं तक पौंप नहीं भनाया तो जल्द से जल्द पौंप भर देजिए और अब कोई पोतानी नहीं परती है और पूरे तन मन धन लगा कर तीर महिना मात तीर महिना आप examination की तयारी मे अपना सत्र प्रतीसत जोंक दिजिए जैसा कि हर एक दिन के करेंटरफियर का PTF आपको उपलब्द कराया जाता था PTF अभी भी आपको उपलब्द कराया जाएगा लेकिन इसमें थोरा सा तब्दीली की गई है तब्दीली आ है कि पहले description box में आपको PTF उपलब्द हो जाता था है तो अब सुरू करते हैं आज का डेली करेंटरफियर्स बूलेटिंग आज का सबसे पहला question में हाली में किस किस संगठर ने कोरोना वायरस को बैस्विक स्वास्थ आपदा घोजित किया है यूनिवर्सल हिल्थ इमर्जन्सी किस संगठर ने कोरोना वायरस को घोजित किया है कोरोना वायरस के बारे में हम आपको बताते चले कि कोरोना वायरस जो है ये सबसे पहले चीन में पाया गया और यह चंगादर और सांप में पाया गया और चंगादर के सूप पीने की वज़र से एक व्यक्तिक होगा और अभी चीन के अधिकतर भागों में कोरोना बायरस एक महावाली का रूप ले चुका है तो इसी चीज को देखने हुए एक संगठन ने इसको बैस्विक स्वास्त आपगा के रूप में गोहुजित किया है तो उससे संगठन का नाम क्या है तो उससे संगठन का नाम है विश्व स्वास्त संगठन विश्व स्वास्त संगठन तो इसकी अस्थापना की गई 7 April 1948 को 7 April 1948 गया और इसका हेट क्वार्टर जनेवा में अस्थापित किया गया जनेवा फ्वीटिजर लेंड बे अवस्थित है तो यहां से दो चीजे आपको जहना जरूर है कि W-H-O की अस्थाबना का वुई और इसका मुख्याले कहां है। ये दो चीजे आपको एकदम याद रखना ही है। और इसके बाद यह तो आपको याद रखना ही है कि हाली में किस वैरस को विश्विक स्वास्त आपदा घोशित किया गया है तो क्रोना वैरस को किया गया है किसके द्वारा किया गया है विश्व स्वास्त संगठन डबलू हो के द्वारा किया गया है अब हम चलते हैं second question की ओर, second question हमारा है operation vanilla, मैटागासकर में चक्रवात आया है और इस चक्रवात में भारतियों की सायता के लिए operation vanilla सुरू की गई, भारतिय का ये ये फिर मानब समुदाय के रक्षा के लिए और उनकी सेवा के लिए operation vanilla सुरू किया गया और किस के द्वारा सुरू किया गया action यहां है, तो यहां सुरू किया गया भारतियों नौसेना के द्वारा, भारतियों के बारे में उसके बारे में जानेंगे तो भारतिय नौसेना के दोरा ओप्रेशन बनीरा शुरू किया गया तो यहाँ पर यह भी आप इसको आप अच्छे से याद कर सकते हैं कि ओप्रेशन बनीरा का शंबंद किसे से हैं तो भारतिय नौसेना से हैं भारतिय नौसेना की अस्थाफना होती है 5 सितमबरowssä 1295 और भारतीय नौशेना के पहले प्रमुख बनाया जाते है रियल बिदरल future प्रमुख और आभी जो इसके उन्नका नाम है कर्मवीर सिंह एडिमीर कर्मवीर सिंह उनका पूरा नम है और एडिमिलन कर्मिबीर सिंग भारत के 26 में नौ सेना प्रमुख हैं अब यहां पर एक और मत्वपून कोश्चन है जो बार बार इक जाम के पूछा जाता है भारतिये नौ सेना दिवस कब मनाया जाता है आप इसको अपने नोट्स बुक में अच्छे से दर्श करेंगे भारतिये नौ सेना दिवस मनाया जाता है परते एक साल 4 जनवरी को 4 जनवरी नहीं 4 दिसंबर को मनाया जाता है तिसरा परस्न है निशनल डेमुक्रेटिक फरंट अफ बोडो लेंड ग्रवादी संगठन है तो यह समका उग्रवादी संगठन आप यहां असम से समंधित महत्वूर्पूर्ट के बारे में जानेंगे जो आपके पॉइजामिनेशन के पॉइडियों से काफी महत्वपून है असम की राजधानी जो है वह दिस पूल में और इसके मुख्य मंद्री का नाम, सरवादन स्वमुबाल है, और यहां के राज्ये पाज जगदिश मुखी है ये कुमन चीजे हैं, जो सब को जाना ज़रूरी है इसके बाद असम का जो विधान मंदल है वह एक सदनिय है एक सदनिय का मतलब सिर्फ वहाँ विधान सभा है विधान मंदल नहीं है और वहाँ विधान सभा में सीटो की पुल संक्या है 126 और इसके बाद वहाराजे सवासितो की संख्या साथ और लोग सवासितो की संख्या है 14 तो यह तो हमारा दीसरा प्रसन आज का चौथा प्रसन हमारा है अर्वित क्रिश्णा के बारे में अर्वित क्रिश्णा कौन है तो अर्वित क्रिश्णा भारतिय मुल्के है और हाली में अर्विदी कृष्णा को अमेरिका के एक कंपनी का CEO बनाया गया है, तो जिस कंपनी का CEO बनाया गया है उस कंपनी का नाम क्या है, तो उस कंपनी का नाम है IBM, IBM का CEO बनाया गया है अर्विदी कृष्णा को, की को लेकिन कोल वायरस की बजल से से इसको आगे के लिए टाल दिया गया है तो यह देज है चाइना चाइना में बैड विंटर मास्कर पुनामेंट के पहले संस्करान का है वह जर भोना था लेकिन कोरोना वैरस की बज़र से इसको टाल दिया गया है और नेक्स्ट कॉस्टन इसको नेक्स्ट बढ़ेंगा और नेक्स्ट कोसें भी आपकेल से एनेक्स्ट कोश्टन है ऑस्टरेलियक ओपन टो 2020 का मेंस स्पिणल का खिताव किस ने जीता नोगान जमीच ने नुवाक जोकोवीच जो है वह सर्विया के स्टार टेलिस खिलारी है और इन्होंने फाइनल में आस्ट्रिया के जिस खिलारी को पराजित किया उसका नाम है डोमोनिक स्मित डोमोनिक स्मित आस्ट्रिया के पहले ऐसे टेलिस खिलारी है जिनोंने उस्ट्रेलियर ओपन के फाइडल तका सपत्य किया लेकिन फाइडल में उसका जो सफर है वो नुवाथ जोकोविच के हां तो समाथ हो गया नुवाथ जोकोविच सर्विया के है और कभी-कभी परिक्षा में सीधे पूछ दिया जाता है जोकोविच के समद्थ किसी खेल से है तो नुवाथ जोकोविच का समद्थ टेरिश से है नेक्स्ट कोस्टन हमारा है जो बजट से संभन दित है आम बजट 2020 का income tax का डायरा कहां तक सिवित किया गया है यानि हम कम सकते हैं बुसरे लहजे में इसको कि आम बज़र 2020 में income tax कहा तक मुद्द किया गया है फ्री किया गया है तो जो वेक्ति 5 लाख रुपया सवाना कमाता है यारी कि एक साल में जो वेक्ति 5 लाख कमाता है उसको कोई भी income tax नहीं देना परेगा और हमारा next question भी बज़र से ही संबंदित है और हमारा ये जो question हो बज़र नहीं परियतन से संबंदित है जब आम बज़र 2020 पेस किया जा रहा था तो उसमें 5 परियतन अस्थर को परियतन अस्थर को रूप में विक्सित करने की बात कही गई है तो वो 5 जगा कौन कौन है तो उसमें पहला जगह है हस्तिनापूर हस्तिनापूर के बारे में आप सब लोग जानते होंगे दूसरा जगह है शिव सागर जो असम में अवस्थित है तीसरा जगह भॉला विरा है जो एतिहाजिक द्रिष्टिकोन से काफी संपन अस्थान है और यहां गुजरात में अवस्थित है चौत्य रगा आदी चलूर है और यह तमिल नाडू में अवस्थित है और पांच वाज राखी गड़ी है और राखी गड़ी में भी राखी गड़ी भी एतिहाजी ग्रूप से काफी संपन है और यहां भी गुजरात में अबस्तित है तो इन पांच परियाटर अस्थर को परियाटर अस्थर के विक्सित किया जाने का घोष्णा आम बजट 2020 में किया गया है अब नेक्स्ट कोष्चन है जब बजट अभी यहां पे जो कोष्चन आपको दीख रहा है साथ से लेकर साथ आठ नौद यह चार चार प्रश्चन आपके बजट से संब्नित है एक फरवर्णि को पेस्ट किया गया और उसी से चार सक्ष्चन संब्नित है दूसरा नौवा नम करने की बाद ऊहना कि स्टर्श्चन आपakah धर्यारत को भारत कों चिख्चा के लिए कितना पैसा आवंटित किया गया है तो यह किया गया है 99,300 करोड तो दोस्तों यह था हमारा आज का डेली करेंट अफेर्स बुलेटीग अब बारी आती है आपसे रुक्सत होने की आपसे बीदा लेगी हम आपसे बीदा लेगी हम आपसे बीदा लेगी तीन प्रस्म जो आपसे हमेशा पूछे जाते थे आज भी पूछे लाएंगे पहला कोश्चन है आपको बताना है डावलू वेशों का मुझ्याले का है दूसरा कोश्चन नौसे ना दिवस कब मनाया जाता है और तीसरा कोश्चन नुवाग जोकोविच का संबद किस खेल से है दोस्तों अगर आपको हमारा प्रेंट प्रेंट प्लेटिंग का वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ सेर करिए और जो भी प्रश्चन पूछ रहाते हैं कमें आप उसका जवाब देजिए और साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो इस यूटूब तर्मन अयटा के साथ तयायए करे अगर नेवारे अब आज का तीसरा फृस्टन है झालिए उगरवादी संस्था है और इसके चैनыл के अद्र सासेrist और ने एक सांहान संधाय किया है अब कोश्चन ये है कि निस्टल डेमोप्रेटिक फ्रंट और बोडोल लेंड जो है वह किस राज्य का उग्रवादी संगठन है तो यह है असम का उग्रवादी संगठन सबसे पहले असम की राजधानी जो है वह दिस्पूर में है और इसके मुख्य मंत्री का नाम सरवादन सोमबाल है और यहां के राज्य पास जगदीश मुख्य है यह कोमन चीजे हैं जो सब को जाना जरूरी है इसके बाद असम का जो विधान मंदल है वह एक सदन यह है एक सदन यह का मतला सिर्फ वहां विधान सभा है विधान मंदल नहीं है और वहां विधान सभा में सीटो की पुल संक्या है 126 और इसके बाद वहां राज्य सभा सीटो की संक्या 7 और लोग सभा सीटो की संक्या है है 14 तो यह का हमारा दीशा प्रस्टिंट आज का चौथा प्रस्ट हमारा है अर्मीन कुन है तो इसरी मिस smells प्रस्टा को Er Communistable करें तो इस कम्पनी का सी यो बनाया गया है उसं था नाम है जूसर नाम है IBM का सीच योrences बनाया गया है अर्मिन कृष्टन को पहले शाल पहले संस्करण का आयोजन पूर रहा था लेकिन लोगा मिया इसको आगे के लिए उस्याद को चाल दिया गया है तो यह देज है चाइना चाइना में बैड विंटर माश्टर पूर्णामेंट के पहले संस्कारण का है वह जर भोना था लेकिन कोरोना वैरस की मज़र से इसको टाल दिया गया है नेक्स्ट कोस्ट एक संगल का घिताब किसने जीता तो इसका मेंस जेघ वह जीता है नौत टोको घखावट ने वासर्मिया को स्टाल त्ली स्खिलारी है और इनोंने हैं ऑस्ट्रिया के जिस खिलारी को और आजित गया उसकाrąव है डोमनिक स्मित दोमनिक स्ट्रिट ऐस्ट्रिया के पहले ऐसे टेनिस किलारी है जिनों ने ऐस्ट्रिया ओपन के फाइडल तका सफर तै किया लेकिन फाइडल में उसका जो सफर है वह नुवाथ जोकोविच के हाँ तो समाथ हो गया नुवाथ जोकोविच सर्विया के है और कभी-कभी प्रिक्षा में सीधे ये पूस्थ दिया जाता है कि नुवार क जोपोविस का संब्द किसी खेल से है तो नुवार को जोपोविस का संब्द टेनिस से है नेच्ट पूस्चिन हमारा है जो बज Talat से संबन दित है आम-बज़त 2020 का income tax का जायरा कहां तक शिवित किया गया है यालि हम कव सकते हैं कुछरे लहजे में एक को कि आम-बज़त 2020 में income tax कहां तक मुद्ड किया गया है फ्री किया गया है तो जो बैक्ती 5,00,00 रुपया साहना कमाता है जाने कि एक लाख एक साल में जो वेक्टी पांच लाख कमाता है उसको कोई भी इनकम्टिक्स नहीं देना परेगा और हमारा नेस्ट कोश्चन भी बजट से ही संबंदित है और हमारा यह जो कोश्चन हो बजट में परियतन से संबंदित है जब आम बजट 2020 पेस किया जा रहा जाता तो उसमें प्रियातर अस्थर को पर्यातर रूप में भाठ करें की बात करी गई फांच जगह कौंड यह और यहांवी संपन्स्थार और यहां भुज्रातस भाग व॥ MP4 उप्राखता करें जाने का घोसना आम बजट 2020 में किया गया है अब नेक्स्ट कोश्चन है जब बजट अभी यहां पे जो कोश्चन आपको दीख रहा है साथ से लेकर साथ आठ नौद यह चार चार कोश्चन आपके बजट से संब्दित है एक फरबने को बजट पेश किया गया और उसी से चार संब्दित है दूसरा नौवा नंबर कोश्चन हमारा है टीवी मुक्त भारत जब पेश किया रहा था तो बित मंतिर निर्मला शिता रामन भारत को टीवी मुक्त कर दिया जाएगा तो दोहजार पतीस तक भारत को टीवी करने का लक्ष मिधारित किया गया है तो ये किया गया है 99,300 करोड तो दोस्तों ये था मारा आज का डेली करेंट अफेर्स बुले की अब बारी आती है आपसे रुखसत होने की आपसे बीदा ले लेगी हम आपसे बीदा ले उससे पहले तीन प्रस्म जो आपसे हमेशा पूछ प्रस्टे जाता है और तीसरा पूछ नुवाग जोकोविच का समद्ध किस खेल से है दोस्तों अगर आपको हमारा प्रेटर प्रेटर प्लेटिंग का वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ सेयर करिए और जो भी प्रस्न प कर लें आप से फिर होगी मुला का अगले वीडियो में आप हमेशा खुश रहिए मन लाया कर अपने लक्स की तयारी किजिए और हम पहले ही आपको बता चुके हैं आप सो प्रतिसत जोंकने की बारी आ गई है तो आप पूरी तर्मन्यता के साथ तयारी करें भनने बार